मैं हमेशा कहती हूँ कि जंदगी कैसी है इसका एक बहतरीन एक्जामपल मैं आपको देती हूँ यहां कितने हैं जो मूवी देखते हैं हाथ उठाना बहुत सुंदर तो जब आप मूवी देखने जाते हैं और यह दोनों के लिए है जो किरदार निभा रहे हैं वो भी और जो देख रहे हैं वो भी कि जब कोई ऐसा सीन आता है जिसमें गुसा आना चाहिए आपको गुसा आता है कोई चीज बुरी लगनी चाहिए बुरी लगती है कुछ हसी की बात आती है हसी आती है आप क्या थेटर से निकल के भी वह ही करते रहते हो रोते रहते हो या हसते रहते हो या फिर जिस इंसान ने किरदार निभाया है जो आक्टर आक्ट्रेस है वो अपने घर जाकर भी वैसे ही रहते है नहीं न ये जिन्दगी एक मूवी की तरह है आप सबको अपने अपने किरदार मिले अपने किरदार इतने पिक्चर खतम हुई उस दिन वापस अपने घर जाना है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि किरदार अच्छे से मत निभाव किरदार इतने अच्छे से निभाव कि आपके जाने के बाद लोग कहें कि पिक्चर सुपर हिट थी आपकी जिन्दगी आपकी पिक्चर है इसको तो अध्यात्मिक पर्स्पेक्टिफ तो यही कहता है उमीद रखो मत उमीद रखोगे तो दुख मिलेगा भगवान ने यह वही बात है कि सामने रस्ता है और लिखा है आगे खाई है अब आप कहोगे मुझे तो जाना है तो गिरोगे भगवान जबरदस्ती नहीं करते हैं कि जबरदस्ती करनी होती तो महा भारत का युद्ध नहीं होता है दुरियोधन को दो थपड लगाते है पर भगवान जबरदस्ती नहीं करते है